भाई Shraddha intermediate college Kachnar Rajatalab Varanasi, कक्षा बारह वालों का विषय है व्यावसायिक अध्ययन, Business studies. आइए देखते हैं हम। यहाँ देखिए, वैज्ञानिक प्रबंध, ठीक है तो अर्थ एवं अवधारणा। वैज्ञानिक प्रबंध शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, विज्ञान और प्रबंध, ठीक है। विज्ञान से आशय व्यवस्थित ज्ञान से है और प्रबंध से आशय कार्य के सुव्यवस्थित निष्पादन से संबंधित क्रिया से है। विज्ञान का अर्थ है किसी कार्य का व्यवस्थित ज्ञान, ठीक है, और कार्य का अर्थ है सुव्यवस्थित निष्पादन क्रिया, अच्छे से उस कार्य को करने की क्रिया। अतः वैज्ञानिक प्रबंध का अर्थ है किसी कार्य को व्यवस्थित ज्ञान की सहायता से कुशलतापूर्वक करना, अर्थात प्रबंध की परंपरागत पद्धतियों व सिद्धांतों के स्थान पर जो पिछले हमारे परंपरागत पद्धतियाँ थीं उसके स्थान पर आधुनिक पद्धतियों व सिद्धांतों का प्रयोग करना ही वैज्ञानिक प्रबंध है। पहले किसी कार्य को, मैनेजरियल वर्क को करने के लिए ट्रेडिशनल चीज़ों को माना जाता था, परंपरागत कार्यों को अपनाया जाता था, लेकिन वैज्ञानिक प्रबंध का जब से जन्म हुआ उसके बाद से जो भी प्रबंध के कार्य किए जाते हैं वो सब वैज्ञानिक ढंग से विज्ञान पर आधारित आधुनिक स्तर पे किए जाते हैं। परिभाषाएँ देखिए एफ डब्ल्यू टेलर के अनुसार तो वैज्ञानिक प्रबंध यह जानने की कला है कि आप श्रमिकों से क्या कार्य करवाना चाहते हैं और फिर यह देखना है कि वे उसे सर्वोत्तम तथा सस्ते ढंग से करें। आप क्या कार्य कराना चाहते हैं और उस कार्य को वे सब क्या करें, सबसे उत्तम तरीके से और सस्ते ढंग पर करें। ये तो एफ डब्ल्यू टेलर के अनुसार था। आगे देखिए पीटर एफ ड्रकर के अनुसार तो वैज्ञानिक प्रबंध कार्य का संगठित अध्ययन, कार्य का अनेक तत्वों में विश्लेषण तथा श्रमिकों द्वारा किए गए प्रत्येक तत्व में क्रमबद्ध सुधार करना है। जो भी कार्य किए जा रहे हैं वर्करों द्वारा, श्रमिकों द्वारा, उनमें सुधार करना और उनके कार्यों का अध्ययन करना, इन सब तत्वों का विश्लेषण किया जाता है। आगे देखिए वैज्ञानिक प्रबंध की विशेषताएं। तो इसकी विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला है, यह प्रबंध संबंधी समस्याओं से निपटने का व्यवस्थित दृष्टिकोण है।
जो भी कार्य हैं उससे उबरने का, उससे निबटने का, उसको पूरा करने का ये क्या है? एक व्यवस्थित दृष्टिकोण है। यह पुरानी तुक्का विधियों को अस्वीकार करता है, जो पहले अंगूठा छाप कार्य और अंदाजी एक तीर मारना, तुक्का मारना, वो सब जो क्रियाएँ थी उसको क्या करता है? अस्वीकार करता है, उसको स्वीकार नहीं करता है। आगे देखिए, यह प्रत्येक कर्मचारी का विकास करने के प्रयत्न करता है ताकि वह अपनी अधिकतम कार्यकुशलता के साथ काम कर सकें। प्रत्येक कर्मचारियों में विकास करने का प्रयत्न करता है ताकि उनमें जो कार्यकुशलता है वो उनका कुशलतम उपयोग किया जा सके। ऐसा नहीं है कि सभी कर्मचारी क्या हैं, अनभिज्ञ हैं, अनपढ़ हैं, उनमें होती है कार्यकुशलता, केवल उनको एक सही दिशा निर्देश, सही गाइडलाइन की आवश्यकता होती है, जो कि वैज्ञानिक पद्धति में उनको बताया जाता है और उनके अंदर के जो कार्य कौशल है, उनकी जो गुणवत्ता है, उसको उभारा जाता है। आगे देखिए चौथा, इसमें कार्य करने की विधि, भर्ती, चयन और कर्मचारियों के प्रशिक्षण में वैज्ञानिक तकनीकों का प्रयोग होता है। जो इसमें भर्ती चयन है, कर्मचारियों का प्रशिक्षण है, ये सब वैज्ञानिक तरीके से किए जाते हैं। आगे देखिए, यह न्यूनतम लागत पर किसी कार्य को करने की सबसे उपयोगी विधि को खोज निकालने का प्रयत्न करता है। न्यूनतम लागत पर अधिकतम उत्पादन करना ये प्रबंध का क्या होता है, मुख्य उद्देश्य होता है, जिसमें ये क्या कह रहा है कि ऐसी पद्धति को खोज निकालने का प्रयत्न करता है। आगे देखिए, इसमें कर्मचारियों और प्रबंध दोनों के मानसिक दृष्टिकोण में पूर्ण परिवर्तन शामिल है। कर्मचारियों और प्रबंध दोनों के मानसिक दृष्टिकोण, जो कि उनका पहले से बना बनाया एक अपना ब्यौरा होता है, उनके दिमाग में चल रहा होता है, उसमें पूरा पूरा परिवर्तन करना इसमें शामिल किया जाता है। इधर देखिए आप, वैज्ञानिक प्रबंध के उद्देश्य, इसके उद्देश्य क्या होते हैं? तो पहला है उच्चतर उत्पादकता। ध्यान से देखिएगा, उच्चतर उत्पादकता, जैसे प्रमापित यंत्रों, उपकरणों, विधियों और कर्मचारियों के प्रशिक्षण द्वारा उत्पादन की दर को बढ़ाना। जितना भी मतलब हमने पहले से एक स्टैंडर्ड बना लिया था कि दस कर्मचारी, इतनी मशीनें और इत, ये इन विधियों द्वारा इतनी यूनिट का हमको प्रोडक्शन करना है, लेकिन ये जो हमारे उपयोगी चीज़ें थीं, मशीन हमारा उतना ही रहे, उपकरण उतने ही रहें, विधियाँ वही हों, कर्मचारियों की संख्या भी उतनी ही हो, लेकिन इसका उद्देश्य क्या होता है? हमारा जो यूनिट ऑफ प्रोडक्शन है, उत्पादकता इकाई है, उसमें क्या हो जाए? वृद्धि हो जाए। हमने सोचा था कि 100 यूनिट बनाने के लिए हमने इतने चीज़ों का उपयोग किया है, लेकिन जब हमने प्रोडक्शन किया, उत्पादन किया, तो वहाँ पे हमारे यूनिट जो हों 100 इकाई से बढ़ के 110, 120, 105 क्या हो जाए? इंक्रीज हो जाए, डिक्रीज ना हो। ठीक है, आगे है अपव्ययों को दूर करना। तो संसाधनों के प्रयोग और निर्माण की विधियों में अपव्ययों को दूर करना। जितने भी संसाधन लगे हैं उसमें कोई भी टाइम फालतू में न जाए, कोई भी फ्री टाइम व्यय न हो, पूरे समय का सर्वोत्तम ढंग से उपयोग करके अधिकतम उत्पादन किया जाए। आगे देखिए, प्रेरणात्मक मजदूरी, तो इंसेंटिव वेजेस, श्रमिकों को मजदूरी, श्रमिकों की मजदूरी को कार्यकुशलता से जोड़ना, अर्थात कुशल कर्मचारियों को ऊँची दर से मजदूरी देना। ऐसा नहीं है कि सभी कर्मचारियों को हम एक ही रेट से वहाँ पर दें मजदूरी। जो जैसे कार्य करते हैं, जिनमें जैसी क्वालिटी होती है, उसके अकॉर्डिंग उनका बढ़ता घटता रहता है। आगे देखिए, गुणवत्ता नियंत्रण, क्वालिटी कंट्रोल, अनुसंधान, गुणवत्ता नियंत्रण और जाँच उपायों द्वारा उत्पादन की गुणवत्ता में सुधार लाना, लागत घटना, लागत घटाना, तो विवेकपूर्ण नियोजन तथा लागत नियंत्रण तकनीकों का इस्तेमाल करके उत्पादन लागतों को घटाना, सही व्यक्तियों को सही कार्य पर लगाना, जैसा क्लियर है कि जिसके अंदर जैसी क्वालिटी है उसके अकॉर्डिंग उनको कार्यों पर लगाया जाए। ठीक है, तो ये तो हो गया वैज्ञानिक प्रबंध के उद्देश्य। आगे देखेंगे टेलर द्वारा विकसित वैज्ञानिक प्रबंध के सिद्धांत। अब इसके क्या प्रिंसिपल्स हैं, प्रिंसिपल्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। पहला है, देखिए एफ डब्ल्यू टेलर द्वारा ही प्रतिपादित किए गए हैं साइंटिफिक जो भी मैनेजमेंट है। तो देखते हैं, पहला है विज्ञान न कि रूढ़िवादिता। तो जैसा कह रहा है, यह सिद्धांत वैज्ञानिक विधियों को विकास और प्रयोग पर बल देता है। वैज्ञानिक विधियों के अंतर्गत कार्य के सूक्ष्म से सूक्ष्म पहलू की गहन जाँच की जाती है। टेलर ने इस बात पर जोर दिया कि परंपरागत विधियों अथवा भूल और सुधार विधियों के स्थान पर वैज्ञानिक विधियों का प्रयोग किया जाना चाहिए, जिनका उद्देश्य था कि विज्ञान न कि रूढ़िवादिता। विज्ञान मतलब कि किसी कार्य को सुव्यवस्थित करना, न कि उसमें रूढ़िवादिता आ जाए, न कि उसमें कोई इन इंटरफेयर करने लगे, नहीं ये कार्य गलत है, ये कार्य सही है। विज्ञान पर आधारित हो, जो कि सब लोगों द्वारा मान्य हो। आगे देखिए, मैत्री न कि मतभेद। लोगों को कार्य करने में आपसी मतभेद नहीं होना चाहिए, उनके अंतर, उनके बीच में एक मैत्री, एक सही हारमोनी ढंग से कार्य किए जाने चाहिए, उनके बीच में किसी प्रकार के मतभेद न हो। नेक्स्ट है सहयोग न कि व्यक्तिवाद। लोगों में एक दूसरे के कोऑपरेटिव हों, दो एक दूसरे के सहयोगी हों। ऐसा नहीं है कि हमको कोई कार्य आ रहा है और कोई नया बंदा आता है उसमें कार्य करने के लिए, नया व्यक्ति आता है और हम उसको बताएँ ना, उसके साथ मिल कर के कार्य ना करें। हम सोचे कि हम ही बड़े बने रहें और उसको कोई कार्य ना आए। कोई नया व्यक्ति, नया पर्सन आपके कार्य में इन्वॉल्व होता है तो आप उसके साथ मिल करके व्यक्तिवाद न करके उसका सहयोग करें, उसके साथ मिल करके उसको उस कार्य के लिए उसको क्या करें, निपुण करें। आगे देखिए, प्रत्येक व्यक्ति का उसकी अधिकतम कुशलता एवं सफलता तक विकास। जो भी व्यक्ति वहाँ पर आता है उसका उसकी अधिकतम कुशलता और सफलता तक विकास होना चाहिए। पढ़ लिख कर व्यक्ति आ रहा है, पढ़ा लिखा है, लेकिन उसके पास थियोरेटिकल ज्ञान है, प्रैक्टिकल ज्ञान नहीं है, तो उसके लिए उसे क्या करना चाहिए, सही तरीके से समझाना सिखाना चाहिए और उसका भी प्रैक्टिकली नॉलेज बढ़ाना चाहिए। ठीक है, तो आज इतना ही। नेक्स्ट डे कल हमारा टॉपिक रहेगा टेलर के वैज्ञानिक तकनीकें। आज के लिए धन्यवाद।